Hello friends, welcome to the success Kendra. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग bihar daroga pt exam 2020 के लिए practice set नंबर 22 को कवर करेंगे। दोस्तों इससे पहले हम लोगों ने सेट नंबर 1 से लेकर के 21 तक को कवर कर लिया था, तो जिन साथियों ने नहीं देखा है देख लेंगे, सबका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए आज का सेशन शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। फ्रेंड्स पहला प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्युदंड दिया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। देखिए फ्रेंड्स, पाँच सेकंड के अंदर में आप लोग आंसर दे दीजिए, उसके बाद जो भी करेक्ट आंसर होगा पूरी डिटेल में मैं आपको बता दूंगा। तो ध्यान से सुनिएगा, सिखों के पांचवें गुरु, ठीक है, सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव को राजकुमार खुसरो की सहायता करने के कारण जहांगीर ने 1606 ईस्वी में मरवा दिया था। गुरु अर्जुन देव जो थे, इन्होंने सिखों के धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ की रचना किया था। इन्होंने अमृतसर जलाशय के मध्य हरमंदर साहब का निर्माण करवाया था। और सिखों के जो नौवें गुरु थे तेग बहादुर, यहाँ पे आप ऑप्शन बी में देख रहे हैं, इनकी हत्या औरंगजेब ने करवा दी थी। किस कारण से? तो इन्होंने इस्लाम धर्म को स्वीकार नहीं किया था, इसी कारण से। तो पहला का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, गुरु अर्जुन देव। दूसरा प्रश्न है कि पूना पैक्ट, जिसको कि पूना समझौता कहा जाता है, किसके मध्य हुआ था? तो देखिए पूना पैक्ट जो है ये 24 सितंबर 1932 में हुआ था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में, यानी कि ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है कि वंदे मातरम के प्रथम संपादक कौन थे? अंग्रेजी में लिखा हुआ है। तो वंदे मातरम के जो प्रथम संपादक थे वो थे अरविंद घोष, और अरविंद घोष की और भी कुछ पत्र पत्रिकाएं हैं, ध्यान रखिएगा, कर्मयोगी, युगांतर, लाइफ डिवाइन। और फ्रेंड्स अपना स्कोर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो कैसी लगी है ये भी आप बताइएगा। चौथा प्रश्न है कि भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों के प्रावधान की संस्तुति निम्नलिखित में से किसने की थी? तो आप सभी को पता है कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था 1976 में, उसी में जो है मूल कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया था, यानी कि ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। टोटल कितने मूल कर्तव्य हैं? 11 मूल कर्तव्य हैं और इसे रूस के संविधान से लिया गया है। मूल कर्तव्य जो है संविधान के भाग चार क में अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत जो है इसको रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि अंडे में कौन सा विटामिन लगभग नहीं पाया जाता है? तो अंडे में विटामिन सी जो है लगभग नहीं के बराबर पाया जाता है। छठा प्रश्न है कि एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तकों की आपूर्ति के लिए आरंभ किए गए वेब पोर्टल का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो छठा प्रश्न इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन है W W dot N C E R T online dot N I C dot I N, याद रखिएगा। सात नंबर प्रश्न देखिए, और फ्रेंड्स इससे पहले हम लोगों ने सेट नंबर एक से लेकर के 21 तक को कवर कर लिया था। और साथ ही साथ हम लोगों ने 2020 के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं उनको टेस्ट वाइज कवर किया था और टोटल 27 टेस्ट कवर कर लिया था। तो करीब करीब 60 से 70 वीडियो हम लोगों ने bihar daroga पीटी से संबंधित कवर कर लिया है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, सभी वीडियोज़ का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। सातवां प्रश्न पढ़िए कि वैज्ञानिकों ने कोरोना वायरस को बेअसर करने वाले दो एंटीबॉडी की पहचान की है। ये एंटीबॉडी किस देश के स्तनधारी लामाओं से प्राप्त किए गए हैं? लामा जो है ये ऊंट की तरह दिखने वाली होती हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा दक्षिणी अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आठ नंबर की जुलाई 2020 में निम्न में से किस देश को विश्व व्यापार संगठन में पर्यवेक्षक का दर्जा मिला है? तो विश्व व्यापार संगठन के पर्यवेक्षक का दर्जा मिला है तुर्कमेनिस्तान को। तुर्कमेनिस्तान जो है ध्यान रखिएगा मध्य एशिया का एक देश है। इसकी राजधानी जो है अस्बागत है। इसकी राजधानी कहाँ है? अस्बागत है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ की जो मुद्रा है यह भी इंपॉर्टेंट है, मनात यहाँ की मुद्रा है। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन कि चीनी यात्री फाहियान ने भारत का भ्रमण किया था। तो फाहियान आया था चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है, इन्हीं के शासनकाल में। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य के समय मेगास्थनीज आया था, हर्षवर्धन के समय जो है हेन स्वांग आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण की गई आपातकाल की घोषणा का संसद द्वारा अनिवार्यतः अनुमोदन होना चाहिए। तो युद्ध और बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह ये जो है इसके अंतर्गत आपातकाल किस किस अनुच्छेद के अंतर्गत लगाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत। तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन है और 360 में वित्तीय आपातकाल है। और राष्ट्रपति द्वारा की गई आपात की घोषणा एक माह तक परिवर्तन में रहती है और यदि इस दौरान इसे संसद में दो तिहाई बहुमत से अनुमोदित करवा लिया जाता है तो वह छह माह के लिए परिवर्तन में रहती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन है एक महीने। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए कि शून्य आधार वाला बजट सर्वप्रथम कहाँ लागू किया गया था? तो सर्वप्रथम शून्य आधारित बजट तो था ये संयुक्त राज्य अमेरिका में लागू हुआ था। इंपॉर्टेंट है, जरूर ध्यान रखिएगा, प्रश्न पूछा जाता है। संसार में चाय का मुख्य उत्पादक देश कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा चाय का उत्पादन जो होता है ये होता है कहाँ पे फ्रेंड्स? चाय का उत्पादन सबसे ज़्यादा चीन में होता है, ध्यान रखिएगा। यूनानी चिकित्सा विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? तो यूनानी चिकित्सा विज्ञान का जनक जो है यह माना जाता है हिपोक्रेटस को। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अपना स्कोर आप लोग जरूर बता दीजिएगा मुझे कमेंट करके। चौदह नंबर है कि निम्न में से किस देश ने मंगल पर अपना पहला स्वतंत्र मिशन तियानवेन प्रथम, तियानवेन फर्स्ट लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स ये किसने किया है, यहाँ पे आंसर है, आप लोग देखिएगा।
तियानवेन प्रथम यानी तियानवेन फर्स्ट का जो प्रक्षेपण किया है वो चीन किया है। वृंदावन गार्डन कहाँ है? वृंदावन गार्डन जो है ये मैसूर में है, कर्नाटक में है, ध्यान रखिएगा। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा था? 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता जो है, अगर राज्य पूछा जाए तो आपको पता है कहाँ पे है, केरल में है। यहाँ आपसे केंद्र शासित प्रदेश पूछा जा रहा है तो किस केंद्र शासित प्रदेश में है? लक्षद्वीप में है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मैथ का है। मैथ का फ्रेंड्स हम लोग प्रश्न सॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। मैं आपको इसका आंसर बता दे रहा हूँ। इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा 25 वर्ष। नटराज की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति उदाहरण है, तो ये उदाहरण है चोल कला का। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर बात करें कि चोल वंश का संस्थापक कौन था तो विजयालय था, ध्यान रखिएगा कौन था, विजयालय था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चक्रवाती तूफान निसर्ग, ठीक है फ्रेंड्स, निसर्ग ने निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य को प्रभावित किया है? तो निसर्ग और अम्फन, अम्फन जो था ये बंगाल की खाड़ी में आया हुआ था और ये आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के तटीय इलाकों को प्रभावित किया था। यहाँ आपसे निसर्ग पूछा गया है, निसर्ग जो है अरब सागर में आया था और ये जो प्रभावित किया था महाराष्ट्र और गुजरात को किया था। मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था? तो देखिए मोहम्मद गोरी जो था ये गौर का शासक था। गौर कहाँ था? तो गौर जो था अफगानिस्तान में था, ठीक है। और इसके समय में तीन निर्णायक युद्ध हुए हैं, महत्वपूर्ण युद्ध हुए हैं। पहला युद्ध कौन सा था? तो पहला जो युद्ध था फ्रेंड्स वो था तराइन का प्रथम युद्ध, जो कि ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, ठीक है, ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था पृथ्वीराज चौहान और किसके बीच, मोहम्मद गोरी के बीच में। इसमें पृथ्वीराज चौहान जीत गए थे। तराई का दूसरा युद्ध जस्ट इसके एक साल बाद हुआ था ग्यारह सौ बानवे में, इसमें जो है मोहम्मद गोरी जीता था। और उसके बाद है चंदावर का युद्ध, ठीक है, चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो याद रखिएगा मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच में, और इसमें जो है मोहम्मद गोरी जीत गया था। और मोहम्मद गोरी का गुलाम कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था, जिसने कि गुलाम वंश की स्थापना किया था बारह सौ छह ईस्वी में। ये भी प्रश्न पूछा जाता है तो आप सबको ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। इक्कीस नंबर है कि पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठों की पराजय के निम्नलिखित पर विचार कीजिए। यहाँ पराजय के कारण जो था उसका आप कथन दिया हुआ है, उस पर आपको विचार करने हैं। तो देखिए सदाशिव की कूटनीतिक गलतियाँ बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद अहमद शाह अब्दाली का उत्कृष्ट सेनापतित्व ये भी करेक्ट है। मराठा सेना में बहुत से अनारी लड़ाकू का होना तो बिल्कुल सही है, यानी कि इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। एक, दो और तीन जो कथन है वो बिल्कुल सही है। पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ था ये अफगान और मराठों के बीच में हुआ था। कब हुआ था? तो सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। और उस समय पेशवा कौन था ये भी पूछा जाता है, तो पेशवा ध्यान रखिएगा, उस समय पेशवा जो थे कौन थे? बालाजी बाजीराव थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और मराठा सेना का नेतृत्व किया था सदाशिव राव भाऊ ने।
मुगल वंश का जो संबंध बहादुर शाह जफर से था, वही संबंध लोधी वंश में किससे था? देखिए बहादुर शाह जफर जो थे ये मुगल वंश के आखिरी शासक थे। तो इसी तरह का संबंध लोधी वंश का आखिरी शासक कौन था? इब्राहिम लोधी था, जिसको कि किसने पराजित किया था? बाबर ने पराजित किया था पानीपत के प्रथम युद्ध में और भारत में मुगल सत्ता की स्थापना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि पंडित भीमसेन गुरुराज जोशी संबंधित हैं, इंपॉर्टेंट है तो बताइएगा, ये संबंधित हैं हिंदुस्तानी गायक से। अज्ञात सैनिक जिसको कि अननोन सोल्जर्स का स्मारक कहा जाता है, ये भारत में कौन सा है? तो ये भारत में कौन सा है? यह है इंडिया गेट। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इंडिया गेट कहाँ है फ्रेंड्स? तो ये दिल्ली में है, जरूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सीएम दीदी रसोई कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के दौरान सभी ज़रूरतमंद महिलाओं के लिए जीवन रेखा के रूप में उभरी सीएम दीदी रसोई की शुरुआत किस राज्य में की गई थी? तो सीएम दीदी रसोई की शुरुआत ये झारखंड में की गई थी। और झारखंड से याद रखिएगा कि 2020-21 का जो बजट था उसमें आदिवासी संग्रहालय बनाने की घोषणा की गई है झारखंड के रांची शहर में। और वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन हैं, जरूर ध्यान रखिएगा। विश्व आर्थिक मंच कब एक अद्वितीय ट्विन शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए सबसे पहले जानिए कि जो विश्व आर्थिक मंच है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। और ये जो है कब मेज़बानी करेगा ट्विन शिखर सम्मेलन? जनवरी 2021 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 27 हमारा होगा। देखिए 27 नंबर प्रश्न यहाँ पे है फ्रेंड्स। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे UNADAP द्वारा गरीबों के लिए सद्भावना राजदूत घोषित किया गया? तो सबसे पहले ये जो दिया हुआ है ना शब्द UNADAP, इसका फुल फॉर्म जानिए, United Nations Association for Development and Peace, ठीक है, पीस फॉर शांति। एक बार और रिपीट करता हूँ, United Nations Association for Development and Peace. और इसका जो राजदूत घोषित किया गया है सद्भावना राजदूत, ये एम नीथरा को किया गया है। अकबर के शासनकाल के दौरान राजस्व प्रणाली किसके हाथों में थी? तो राजस्व मंत्री कौन थे? टोडरमल थे। ध्यान रखिएगा। फोन पे ने किस बीमा कंपनी के साथ यात्रा बीमा, स्वदेशी यात्रा बीमा पहल शुरू किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि अलेक्जेंडर के भारत से लौटने का उपरांत 323 बीसी में कहाँ मृत्यु हो गई थी? तो इसकी मृत्यु बेबीलोन में हो गई थी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और आपसे पूछा जाए कि अलेक्जेंडर यानी कि सिकंदर जो था और जो पंजाब के शासक पोरस थे, इनके बीच झेलम नदी के तट पर एक युद्ध हुआ था, हाइडेस्पीज का युद्ध, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे जो है प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से जाना जाता है? प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से जाना जाता है शाहजहां को। शाहजहां ने बहुत सारी इमारतों का निर्माण करवाया था, जैसे कि दिल्ली का लाल किला, दिल्ली का जामा मस्जिद, आगरा का ताजमहल जो है, आगरा का मोती मस्जिद, ये सारे निर्माण करवाया था शाहजहां ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बिना तार का है? बिना तार का जो है वो है trumpet. Option C correct answer हो जाएगा। चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया महायान संप्रदाय के द्वारा, यानी कि 33 का ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और गांधार कला शैली और मथुरा कला शैली का जो सबसे ज़्यादा प्रोत्साहन मिला था वो कनिष्क के शासनकाल में मिला था, कनिष्क, ठीक है, कुषाण वंश के कनिष्क के शासनकाल में। सालार जंग संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो इंपॉर्टेंट है, हैदराबाद में है। निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य स्त्री पुरुष दोनों का नृत्य है? तो यह है घूमर नृत्य, याद रखिएगा कौन सा नृत्य है? घूमर नृत्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि हीनयान और महायान संप्रदायों का जन्म निम्नलिखित में से किसमें हुआ था? तो हीनयान और महायान संप्रदाय का जो जन्म हुआ था ये चौथे बौद्ध संगति में हुआ था। और ये कब हुआ था? तो ये कनिष्क के शासनकाल में हुआ था, ईस्वी के प्रथम सदी में, ठीक है। और ये कहाँ हुआ था? तो कश्मीर में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सिकरी में करवाया था? तो ये करवाया था पंचमहल का निर्माण। भारत के निम्नलिखित प्राचीनतम सिक्कों पर शासकों के नाम एवं उनके शरीर के ऊपरी भाग चित्रित बने हुए थे, किस शासक के समय में? तो सही आंसर इसका बताइए क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा गुप्त सिक्के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 39 नंबर कि अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? तो ये महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी। और अगर पूछा जाए कि कब की गई थी तो ध्यान रखिएगा महात्मा गांधी के द्वारा कब की गई थी, ये भी प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है 1932 में किया गया था, 1932 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि गांधी जी के नाम के आगे महात्मा जोड़ा गया, तो ये चंपारण सत्याग्रह के दौरान जोड़ा गया था, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय शिक्षा व्यवस्था के संबंध में चार्ल्स वुड डिस्पैच किस वर्ष लागू हुआ था? तो देखिए वुड डिस्पैच जो था ये कब लागू हुआ था? तो ये डलहौजी के समय में, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी के समय में अठारह सौ चौवन में लागू हुआ था और ये शिक्षा में सुधार से संबंधित था इसका। 42 नंबर देखिएगा फ्रेंड्स, 42 नंबर प्रश्न है कि अंग्रेजी, अंग्रेजी सरकार जो थी ने किस वर्ष बिहार को अलग प्रांत बनाया था? सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? ये बनाया था 1912 में। बिहार जो है बंगाल से अलग हुआ था, लेकिन बिहार में बिहार और उड़ीसा दोनों साथ साथ थे। बिहार और उड़ीसा स्वतंत्र कब बने? तो 1936 में, ठीक है, 22 मार्च 1936 को। और 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है, आप सभी को पता है। किस राज्य में परिवहन विभाग ने यहाँ पे ध्यान से देखिएगा कि चलो ऐप लॉन्च किया है, तो चलो ऐप जो है ये स्कूल बस ट्रैकिंग से संबंधित है, ठीक है। जैसे स्कूल बस का टाइम टेबल, ये सारी इससे पता लगाया जा सकता है और इसको शुरू किया है असम सरकार ने। 1943 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत यानी कि आज़ाद हिंद की अंतःकालीन सरकार के गठन का उद्घोषित किया था, कहाँ से? तो इन्होंने किया था सिंगापुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे 45 नंबर। और फ्रेंड्स इससे पहले जो भी हमने वीडियो कवर किया था जरूर देख लीजिएगा, सारे वीडियो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। सबसे पहले हमारा राष्ट्रीय गान कब गाया गया? तो देखिए राष्ट्रीय गान है क्या आपका, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। तो बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है कि राष्ट्रीय गान और राष्ट्रगीत क्या है। तो देखिए राष्ट्रगान है जनगण मन, और जनगण मन को गाया कब गया था पहली बार? तो ध्यान रखिएगा इसको गाया गया था 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और जो राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, इसको कब गाया गया था? तो इसको भी गाया गया था अठारह सौ छियानवे के कोलकाता अधिवेशन में ही, ठीक है। कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में गाया गया था। भारत के संविधान में मौलिक अधिकार हैं, इंपॉर्टेंट है, बताइएगा। तो मौलिक अधिकार जो है ये मूल संविधान का एक हिस्सा था, यानी कि ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। मौलिक अधिकार कितने हैं? छः मौलिक अधिकार हैं। कहाँ से कहाँ तक हैं? तो अनुच्छेद 12 से लेकर के 35 तक में है, ठीक है। और संविधान के भाग 3 में है, ध्यान रखिएगा। और इसको लिया कहाँ गया है? तो अमेरिका से लिया गया है। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य लोक सेवा के सदस्यों की नियुक्ति जो है राज्यपाल करता है उस राज्य का, लेकिन उसको हटाने का अधिकार नहीं है, ठीक है। राज्यपाल को हटाने का अधिकार नहीं होता है। 48 नंबर है कि भारतीय गणतंत्र में किसी राज्य की सदस्यता है, ऐच्छिक है, अस्थायी है, अनिवार्य है या फिर पसंद है? तो ये अनिवार्य है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष यूएसए के संविधान के समान है? तो अभी मैंने बताया था कि मौलिक अधिकार है, ठीक है। अक्टूबर 2019 में किस कंपनी को भारत की महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया था? ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। सही आंसर इसका हो जाएगा एचपीसीएल और पीजीसीआईएल, यानी कि ऑप्शन डी ए और बी दोनों को दिया गया। भारत और बांग्लादेश की सीमा की कुल लंबाई कितनी है, किलोमीटर में बतानी है। तो आप सभी को पता है कि भारत जो है सबसे ज़्यादा लैंड बाउंड्री जो है बांग्लादेश से साझा करता है। भारत टोटल सात देशों के साथ स्थलीय सीमा साझा करता है और बांग्लादेश के साथ सबसे ज़्यादा चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की सीमा जो है शेयर करता है और सबसे कम जो करता है अफगानिस्तान के साथ करता है 106 किलोमीटर का। ये भी आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत में झूम कृषि जुड़ी हुई है। तो झूम कृषि जो होती है ये पहाड़ी इलाकों में होती है। नॉर्थ ईस्ट में चले जाइए, वहाँ पे झूम कृषि आपको देखने को मिलेंगे, जैसे सिक्किम चले जाइए, अरुणाचल चले जाइए, मिजोरम चले जाइए, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। टोक्यो ओलंपिक 2020 का शुभंकर किसे घोषित किया गया है? टोक्यो ओलंपिक का आपको शुभंकर पूछा जा रहा है। तो टोक्यो ओलंपिक का जो शुभंकर है फ्रेंड्स वो है टोक्यो ओलंपिक देखिए, टोक्यो ओलंपिक में दो होंगे, एक तो पैरा ओलंपिक होगा और एक देखिए और एक ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहा जाता है, ठीक है। तो एक मिराई तोबा है और एक सोमाइटी है। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो होगा इसका मिराई तोबा है और जो पारा ओलंपिक होगा उसका सोमाइटी है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, मैथ का प्रश्न है, इसका आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसका आंसर जो है वो हो जाएगा पाँच प्रतिशत की हानि। नेक्स्ट क्वेश्चन 55 नंबर है कि ऐसे आकाशीय पिंडों को जो ग्रहों के बहुत छोटे होते हैं, ग्रहों से बहुत छोटे होते हैं, लेकिन जिनकी कक्षाएं मंगल और बृहस्पति के बीच में होती है, उसको क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है, बताइएगा। तो सही आंसर इसका है एस्ट्रॉयड कहा जाता है, आप सभी को पता है एस्ट्रॉयड कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, 56 नंबर हमारा क्वेश्चन होगा कि भारत सरकार के वार्षिक कर राजस्व किस स्रोत से सर्वाधिक प्राप्त होता है? तो सर्वाधिक जो प्राप्त होता है वो होता है निगम कर से, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। विश्व बैंक द्वारा जारी ease of doing business index 2020 में भारत का स्थान आपसे पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले देखिए, ease of doing business index जारी कौन करता है? विश्व बैंक करता है। और इसमें भारत का स्थान जो रहा था वो तिरसठवां रहा था। याद रखिए कौन सा स्थान रहा था? भारत का स्थान इसमें तिरसठवां रहा था। और अगर बात करें कि पहले स्थान पर कौन सा था, तो पहले स्थान पर न्यूजीलैंड था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि वर्ष 2019 में नोबेल शांति पुरस्कार किसको दिया गया था? तो 2019 में दिया गया था इथोपिया के प्रधानमंत्री अबी अहमद अली को, और 2020 का भी दिया जा चुका है। तो फ्रेंड्स अगर आपको नोबेल पुरस्कार याद नहीं है तो एक हम लोगों ने सेपरेट वीडियो जो है ट्रिक से कवर किया था, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक बार आप देख लीजिएगा, आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो देख लीजिएगा, छोटी वीडियो है 14-15 मिनट का। तो 2020 में दिया गया था विश्व खाद्य कार्यक्रम को, यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2020 में भारत का स्थान आपसे पूछा जा रहा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत का स्थान जो रहा है चालीसवां रहा है और पहले स्थान पर अमेरिका रहा है। इसको जारी कौन करता है? तो यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स, ठीक है, यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है इसको जारी जारी करता है। United Nation Human Development Index HDI क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले देखिए एचडीआई के बारे में जान लीजिए। ये जो रैंक था इस बार 2019 में जारी किया गया था, इसमें भारत जो है एक सौ उनतीसवें स्थान पर रहा था, पहले स्थान पर नॉर्वे रहा था, ठीक है। और प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि एचडीआई क्या है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, विभिन्न देशों की आर्थिक तथा सामाजिक स्थिति का राष्ट्रीय आय, साक्षरता आदि के आधार पर आकलन करने का मापदंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Undaunted saving the idea of India पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं पी चिदम्बरम, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा 61 का, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि बर्फ पर दबाव बढ़ाने पर उसका गलनांक क्या होता है? तो बर्फ पर दबाव बढ़ाने से उनका उसका गलनांक जो है घट जाता है। सूर्य उदय होते समय और डूबते समय लाल क्यों दिखाई देता है भाई? तो ये दिखाई देता है किसके कारण? प्रकीर्णन के कारण से। घरों में विद्युत संयंत्र जोड़े जाते हैं, तो विद्युत संयंत्र जो है घर में जोड़े जाते हैं वो समानांतर क्रम में जोड़े जाते हैं, यानी कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि हाइपोग्लाइसीमिया, जिससे हाल ही में मुजफ्फरपुर में सैकड़ों बच्चों की मौत हो गई, क्या होता है हाइपोग्लाइसीमिया? तो ये जो होता है ये होता है रक्त में ग्लूकोज का स्तर सामान्य से कम होना, ठीक है, सही आंसर इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। 66 नंबर देखिए कि केतली में पानी का गर्म होना उदाहरण है, तो ये उदाहरण किस चीज़ का है? ये उदाहरण है संवहन का, कन्वेंशन का। कुपोषण से सबसे अधिक किसकी कमी होती है? तो कुपोषण से सबसे अधिक जो होती है प्रोटीन के कारण से होती है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, आप सभी को पता है। कथन पर विचार कीजिए और इसमें से जो सही नहीं है उसको आपको बताना है। तो एक एक करके आप इसको पढ़ लीजिए और इसमें से जो सही नहीं है वो मैं बता देता हूँ, ऑप्शन डी जो है ये सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सिक्सटी नाइन नंबर, ठीक है फ्रेंड्स, सिक्सटी नाइन नंबर है कि हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो सबसे पहले जानिए जो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है इसको जारी कौन करता है? तो रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर्स, ठीक है, ये जारी करता है। और टोटल 180 देशों की सूची में जो है भारत का स्थान आपसे पूछा जा रहा है, बताइएगा। तो भारत का स्थान जो रहा है वो 142वां रहा है, पहले स्थान पर नॉर्वे रहा है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए, विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 31 नवंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि के उत्पादक और ध्वनि की परावर्तित करने वाली सतह की दूरी कम से कम कितनी हो कि उस ध्वनि की जो प्रतिध्वनि है, इको है, वो साफ सुनी जा सके, ठीक है। तो आपको पता होगा ये कितना होना चाहिए, ये होना चाहिए 17 मीटर का। रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे दिया हुआ है आपको 100 वाट, ठीक है, और 50 वोल्ट की क्षमता वाले बल्ब की कितनी विद्युत धारा प्रवाहित होगी, तो आप लोग निकाल लीजिएगा, आपको पता है, ठीक है। यहाँ देखिए पावर दिया हुआ है, ठीक है, पावर दिया हुआ है, उसके बाद यहाँ पर वोल्ट दिया हुआ है, और आपसे क्या पूछा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है धारा, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा, देखिए वाट में दिया हुआ है, तो सही आंसर इसका मैं बता दे रहा हूँ, इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 0.4 एम्पियर का, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि ध्वनि की गति सर्वाधिक होती है, तो देखिए ध्वनि की गति जो है सर्वाधिक स्टील में होती है, ठीक है, उसके बाद जो है द्रव्य में होती है, उसके बाद गैस में होती है, यानी कि ठोस में सबसे ज़्यादा होती है, उसके बाद द्रव्य में होती है, उसके बाद गैस में होती है। हाल ही में कौन इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन आईओसी के नए चेयरमैन बने हैं, तो ये बने हैं Shrikant Madhav Vaidya, option C correct answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि सोडियम को मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है, सोडियम को और मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है, तो इसका कारण आपको बताना है। तो देखिए इसका कारण है कि हवा में इसका ऑक्सीकरण होने लगता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मैथ का प्रश्न है। इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। इसका आंसर जो है ग्यारह बटा सात हो जाएगा। शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति कौन करता है? तो ये आरबीसी करता है, ठीक है, लाल रक्त कण जो है ये करता है। मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? एक बार धड़कने के लिए पूछा जा रहा है। वैसे औसत पूछा जाए कि कितना धड़कता है तो एक मिनट में ये बहत्तर से पचहत्तर बार धड़क जाता है, ठीक है। और एक धड़कन जो होता है वो कितना समय लगता है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो एक धड़कन जो है जीरो दशमलव आठ सेकंड लगता है लगभग में आपसे पूछा जाता है। उन्यासी का सही आंसर हो जाएगा। मैथ का प्रश्न है, पंद्रह दशमलव दो प्रतिशत का लाभ होगा। पश्चिम से पूर्व की ओर हिमालय का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? इंपॉर्टेंट है। तो इसका विस्तार जो है सिंधु घाटी से लेकर के दिहांग घाटी तक है। दिहांग कहाँ है? अरुणाचल में है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे 81 नंबर। 81 नंबर है कि निम्नलिखित में से किसमें सबसे अधिक वायु वेग होता है? तो सबसे अधिक वायु वेग जो है ये टोर्नेडो में होता है, यानी कि ऑप्शन डी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। और ये अमेरिका में खास करके टोर्नेडो आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संस्थाएं हैं जिनके निर्वाचनों के लिए निर्वाचन आयोग द्वारा तैयार की गई समान निर्वाचन सूची का प्रयोग नहीं किया जाता है? ये कौन सी संस्था है? तो ये संस्था है उन राज्यों की विधान परिषदें जिनमें वे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि विशेष प्रकार का कुआं जिसमें जल स्तंभ के दबाव के कारण पानी स्वतः एक छेद से भूपृष्ठ पर उठ जाता है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है बुम्बकूप, यानी कि पाताल तोड़ कुआं कहा जाता है उसको। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान ने हाल ही में किसानों के लिए कौन सा ऐप शुरू किया है? केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान तो कौन सा ऐप शुरू किया है? ये किया है किसान सभा नामक ऐप। निम्नलिखित में से किसके कारण की गई आपात स्थिति की उद्घोषणा के दौरान अनुच्छेद 19 के विपरीत भी किसी विधि का अधिनियम किया जा सकता है या कार्यकारी आदेश जारी किया जा सकता है? तो करेक्ट आंसर इसका बताइए। करेक्ट आंसर है कि युद्ध या बाहरी आक्रमण, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये किस अनुच्छेद में है? तीन सौ बावन में है। राष्ट्रपति शासन जो है ये किस अनुच्छेद में है? तीन सौ छप्पन में है। और वित्तीय आपातकाल तीन सौ साठ में है, ये याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस गैर संसद सदस्य को संसद में संबोधित करने का अधिकार है? तो ये भारत के महान्यायवादी को है, यानी कि ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप सभी को पता है। देखिए किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। किस देश ने ऑर्केडिया एजुकेशन प्रोजेक्ट ने, किस देश के ऑर्केडिया एजुकेशन प्रोजेक्ट ने 2019 आगा खां आर्किटेक्चर अवार्ड जीता है? तो ये किस देश का जीता है ये आपसे पूछा जा रहा है। सही आंसर है बांग्लादेश का। ऐसे युगल जिनका रुधिर वर्ग ए और बी है, ठीक है, ब्लड ग्रुप उनका ए और बी है, एक ऐसे कपल्स हैं, तो उनके बच्चों में कौन सा जो है ब्लड ग्रुप पाया जाएगा? तो ये पाया जाएगा ए बी, बी बी, ए बी या ओ, कौन सा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि चंडीगढ़ का जो वास्तुविद है ले कार्बुजियर किस देश का नागरिक था? तो सबसे पहले तो याद रखिएगा कि इसके जो वास्तुकार हैं वो कार्बुजियर हैं और ये किस देश के हैं ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये कहाँ के हैं? ये हैं फ्रांस के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर हमारा होगा अगला नब्बे नंबर। ठीक है, मैथ का प्रश्न है, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर दिया हुआ है। मैं बता देता हूँ इसका सही आंसर आप लोगों को, सही आंसर जो है इसका हो जाएगा आठ हज़ार। यदि मांग की आय लोच के एक से अधिक है, ठीक है, मांग की आय लोच एक से अधिक है तो आपको पूर्ण यानी कि वस्तु खाली स्थान है क्या होगी? तो इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन बी विलासिता। शुष्क सेल में एनोड में क्या होता है? देखिए एनोड में है जस्ता होता है और कैथोड में जो है ग्रेफाइट होता है। एनोड में जस्ता होता है और कैथोड जो है ग्रेफाइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि किस रोग में रक्त का थक्का नहीं बनता है? तो आप सभी को पता है हीमोफीलिया में नहीं बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से विटामिन बी का रासायनिक नाम आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए विटामिन बी कहा जाए या फिर विटामिन बी वन कहा जाए, एक ही बात है। सही आंसर इसका थायमिन होगा। रेटिनॉल जो है ये विटामिन ए है, राइबोफ्लेविन जो है ये विटामिन कौन सा है, बी टू है। ठीक है फ्रेंड्स, ये विटामिन बी टू है, ध्यान रखिएगा। और एस्कॉर्बिक एसिड जो है ये विटामिन सी है। पटना में गुरु गोविंद सिंह की गुरु गोविंद सिंह की कौन सी जन्म तिथि मनाई गई है इस वर्ष? इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो ये मनाई गई है कौन सी? तीन सौ पचासवां। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा छियानवे नंबर कि निम्नलिखित में से किस फुटबॉलर ने रिकॉर्ड छठी बार प्रतिष्ठित मेगन रेफिनो बैलन डी'ओर समारोह में सर्वश्रेष्ठ पुरुष पुरुष खिलाड़ी के अवार्ड जीता है? तो देखिए बैलन डी'ओर अवार्ड जो है 2019 में ये लियोनेल मेसी को दिया गया है और ये सबसे ज़्यादा बैलन डी'ओर पुरस्कार जीतने वाले खिलाड़ी बन गए हैं, ध्यान रखिएगा। लियोनेल मेसी कहाँ के हैं? अर्जेंटीना के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2019 के अनुसार कानून व्यवस्था की दृष्टि से सबसे खराब स्थिति किस राज्य की है? तो सबसे खराब स्थिति जो है वो उत्तर प्रदेश की है और सबसे टॉप पे कौन सा राज्य है सबसे अच्छा, तो वो महाराष्ट्र है। ठीक है, याद रखिएगा महाराष्ट्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि किस भारतीय फिल्म उद्योगपति को हाल ही में एशिया बिजनेस लीडरशिप फोरम के ग्लोबल एशियन अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है? किस भारतीय उद्योगपति को हाल ही में, ठीक है, बताइएगा। तो 98 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये कौन है? यह है कुमार मंगलम बिरला। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। 99 का आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए। कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नया नाम क्या हो गया है? कई बार मैं आपको बता चुका हूँ। 100 नंबर प्रश्न है, इसका सही आंसर मैं आपको बता देता हूँ। इसका सही आंसर जो हो जाएगा, मैं इसमें से किस संस्था ने 2019 में अपना शताब्दी वर्ष का स्थापना दिवस मनाया है? तो ये मनाया है एसोचैम ने। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए 99 का। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.